Hello my dear soul family, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप बहुत अच्छे होंगे और प्रार्थना करती हूँ कि आप हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें, हमेशा दूसरों का भला करते रहें। आज का जो टॉपिक है वो काफ़ी ज़्यादा डाउनलोडेड टॉपिक है, क्योंकि आज का जो टॉपिक है वो आपके एंसेस्टर से जुड़ा हुआ है। आपके एंसेस्टर, आपके पितृ क्या चाहते हैं, आपके जो पूर्वज हैं वो क्या चाहते हैं आपको, वो क्या मैसेज डिलीवर करना चाहते हैं और वो आपसे क्या चाहते हैं, वो आपको क्या आज्ञा कर रहे हैं। क्योंकि हमारा कल से पितृपक्ष शुरू हो रहा है 18 सितंबर 2024 से और ये 2 अक्टूबर तक रहने वाला है। ये एक ऐसा समय होता है जहाँ पे आप कोई भी क्रिया करते हैं, कोई भी आध्यात्मिक क्रिया करते हैं, कोई भी भौतिक क्रिया करते हैं सकारात्मक, तो उसका जो फल है वो डायरेक्ट आपके एंसेस्टर्स को मिलता है। और कोई भी आप चैरिटी करते हैं, कोई भी आप स्पिरिचुअल वर्क करते हैं उनके नाम से, तो वो सारी चीज़ें उनको डायरेक्ट मिलती हैं। ये एक ऐसा टाइम फ्रेम होता है 15 डेज़ का। तो इस टाइम फ्रेम में वो आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, और मैंने आपको ऑलरेडी एक blood line healing meditation provide किया हुआ है एंसेस्टर्स पे, जिसका बहुत बेहतरीन रिजल्ट बहुत सारे लोगों को मिला है। पर्सनली उन्होंने मुझे कमेंट करके बताए हैं और पर्सनली डीएम करके अपने एक्सपीरियंस शेयर किए हैं। तो अगर आपने वो मेडिटेशन अब तक नहीं किया है तो इस टाइम फ्रेम में उसे 2 से 3 बार ज़रूर कर लें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Ancestor guided meditation, blood line healing meditation, वो आप ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं किया तो इस टाइम फ्रेम में आपको ज़रूर करना चाहिए। ओके, सो ऑल राइट, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी है। आज का जो मैसेज है आपके एंसेस्टर्स की तरफ से है, इस 15 डेज़ में आपको क्या करना चाहिए और इन 15 दिनों के लिए वो आपसे क्या चाहते हैं, आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखने वाले हैं। ओके, और ये एक डिवाइन टाइम होता है, ये एक ऐसा टाइम होता है जहाँ पे आप अपनी जड़ों के लिए कुछ कर सकते हैं। हम क्या हैं, हम वही वृक्ष हैं जो हमारे एंसेस्टर्स ने लगाया था और हम उसके फल हैं, फूल हैं, तने हैं, ब्रांचेस हैं, शाखाएं हैं, पर हमारे एंसेस्टर हमारी जड़ें हैं। तो ये एक ऐसा टाइम पीरियड है जहाँ पे आप अपनी रूट्स के लिए, अपनी जड़ों के लिए कुछ कर सकते हैं। और जब आप अपने एंसेस्टर के लिए करते हैं ना, तो ये आपका एफर्ट, आपका 1% एफर्ट आपके लिए 99% वापस लौट के आता है। कैसे? क्योंकि जब वो ब्लेस्ड होते हैं, जब वो खुश होते हैं, तो आपको बहुत सारी ब्लेसिंग देते हैं। आपके घर में संपत्ति बढ़ती है, लोग बीमार नहीं होते, हेल्थ अच्छा होता है, यानी धन, बल, बुद्धि, ज्ञान, ये सारी चीज़ें आपके जीवन में बढ़ने लगती हैं, क्योंकि आप अपनी रूट्स को हील करते हैं, आप अपनी रूट्स को, अपनी जड़ों को तृप्त करते हैं। जैसे वृक्ष में अगर आप जड़ में पानी डालते हैं तो क्या होता है, जड़ में आप पानी डालते हैं तो पूरे पौधे में वो पानी का जो विस्तार है वो हो जाता है। आपको अलग से ब्रांचेस में और लीव्स में पानी नहीं डालना होता। तो यही तरीका है।
इस वक्त आपके एंसेस्टर्स क्या कहना चाहते हैं माय डियर सोल फैमिली, इस वक्त आपके एंसेस्टर्स क्या कहना चाहते हैं? यहाँ पे मुझे कुछ लोगों के लिए एक मैसेज जो सुनाई दिया है वो ये है कि आप किसी समस्या से जूझ रहे हैं तो वहाँ पे आपको किसी गुरु से, किसी ब्राह्मण से, किसी काउंसलर से डील करने की ज़रूरत है, उनसे बात करने की ज़रूरत है इस टाइम फ्रेम में। हो सकता है कोई ऐसी समस्या है जिसे आपने अपने तक सीमित रखा है, तो आपके एंसेस्टर्स का एक डाउनलोडेड मैसेज मुझे ये सुनाई दिया है कि आपको उसके लिए किसी प्रोफेशनल से बात करने की ज़रूरत है। ट्रेडिशनल वे में आपको किसी ब्राह्मण से, किसी पंडित से, किसी एस्ट्रोलॉजर से बात करने की ज़रूरत है और आप अपने एंसेस्टर्स के नाम से उनसे कुछ कार्य भी करवा सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं। ये मैसेज मुझे यहाँ पे रिसीव हुआ है। लेट्स सी इस वक्त वो आपसे क्या कहना चाहते हैं, इस वक्त वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। टू ऑफ सॉर्ड्स, इस वक्त वो आपसे कहना चाहते हैं कि किसी विषय में, किसी विषय में आप निर्णय नहीं ले पा रहे हैं, अ, क्योंकि आप निर्णय लेने की अवस्था में अभी नहीं हैं। यहाँ पे आप चंद्रमा देख सकते हैं, चंद्रमा यहाँ पे यही दर्शा रहा है कि मन की स्थिति ठीक नहीं है किसी कारण से। अब मैं इसका भी कारण बता देती हूँ और ये भी एक डाउनलोडेड मैसेज है जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। ये मैसेज ये है कि, अ, ये मैसेज मुझे एक्चुअली कल ही शेयर करना था पर अभी आ गया है तो अभी शेयर कर लेते हैं। सो, ये मैसेज ये है कि इसी दौरान, अ, चंद्र ग्रहण भी लग रहा है। तो कई बार क्या होता है ना कि हम बोल देते हैं ग्रहण हमारे देश में नहीं लग रहा है, लेकिन किसी और देश में किसी और समय काल में लग रहा है, हमारे देश में नहीं लग रहा है तो इसका प्रभाव हम पे नहीं पड़ेगा। ऐसा नहीं होता। देखिए हमारा जो आकाश है, हमारा जो ये पृथ्वी मंडल है, तो इसका जो सूर्य और चंद्रमा है वो एक ही है, ठीक है। ये हमारी पृथ्वी रोटेट हो रही है पर सूर्य तो वहीं पे है ना, पृथ्वी रोटेट हो रही है तो दिन और रात, यहाँ पे दिन हो गया, अगले साइड रात हो गई। पर जब सूर्य पे ग्रहण लगेगा, भले वो हमें दिखाई ना हो दे, विजिबल ना हो, किसी और देश में विजिबल हो, पर जब सूर्य पीड़ित होगा तो उसका प्रभाव हम सब पे पड़ता है। इसी तरीके से जब चंद्रमा पे ग्रहण लगेगा तो उसका प्रभाव हम सब पे पड़ता है और चंद्रमा मन का कारक होता है। तो जब चंद्रमा पे ग्रहण लगता है तो उसके 24 से 48 घंटे पहले और 24 से 48 घंटे बाद मन की दशा अच्छी नहीं होती, मानसिक स्थिति अच्छी नहीं होती, कॉन्फ्लिक्ट्स होने के ज़्यादा, अ, बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट होने के चांसेस रहते हैं। इमोशनली इंसान काफ़ी ज़्यादा लो हो जाता है। कई बार क्या होता है उसे समझ में नहीं आता कि मैं दुखी क्यों हूँ, अपसेट क्यों हूँ, सब चीज़ें ठीक है, पर फिर भी उसे ऐसा लगता है कि मन की स्थिति सही नहीं है, अच्छा महसूस नहीं हो रहा है। तो ऐसा आपको या तो हो रहा है, या तो 24 से 48 घंटे आपने इस एनर्जी को फील किया है, या अपकमिंग 24 से 48 घंटे आप इस एनर्जी को फील कर सकते हैं जहां आप डिसीजन लेने के मोड में नहीं होंगे। तो ये वही रीज़न है कि ल्यूनर इक्लिप्स, वो चंद्र ग्रहण का प्रभाव है। आप दुनिया में कहीं पे भी हो, चंद्रमा तो एक ही है ना, तो उस चंद्रमा को जब पीड़ा होगी तो आपके मन को भी तो पीड़ा होगी, आपका मन भी तो दुखी होगा। तो यहाँ पे हमारे मन पे प्रभाव पड़ता है। तो ऐसी स्थिति में वैसे भी हमें कोई निर्णय नहीं लेना चाहिए, क्योंकि चंद्रमा हमारे मन का कारक है। हमारा मन प्रभावित होता है तो हम कभी भी सही डिसीजन नहीं ले सकते। और आपके एंसेस्टर्स भी यहाँ पे यही कह रहे हैं कि इस वक्त आप डिसीजन लेने के मोड में नहीं है, आपको आपके सामने चॉइसेस भी हो सकती हैं और आपको समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या चुनूं। आपको कोई भी नहीं चुनना, क्योंकि आप इसमें से कुछ भी स्वीकार नहीं करना चाहते। तो इस वक्त आपको डिसीजन नहीं लेना चाहिए। और ये जो स्थिति है ये टेम्परेरी है। ये यहाँ पे आपको टू शॉर्ट्स दिख रही हैं, जैसा मैंने आपसे कहा, तो ये दो दिन की स्थिति है, ये दो दिन की अड़तालीस घंटों की स्थिति है। तो इस टाइम फ्रेम को निकल जाने दीजिए। इस टाइम पे हम जितना मेडिटेट करें उतना हमारे लिए अच्छा होता है। तो ये आपके एंसेस्टर्स का भी मैसेज यहाँ पे मुझे रिसीव हुआ है। अगर आपने भी इस चीज़ को फील किया है कि चंद्र ग्रहण के दौरान आपकी जो वाइब्रेशन है वो काफ़ी लो हो जाती है, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। अगर आप कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस है तो आप ज़्यादा इफेक्टेड होते हैं, अ, क्योंकि जो वाटर साइन है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टेड होता है इस दौरान। और मन का प्रभाव तो सब पे पड़ता है, इसका इफेक्ट तो सब पे पड़ता है। लेट्स सी इन पंद्रह दिनों के दौरान जो पितृपक्ष का टाइम है, इस टाइम फ्रेम में आपके एंसेस्टर क्या आपको, आपके एंसेस्टर्स आपको क्या एडवाइस करना चाहते हैं, क्या आपको आदेश देना चाहते हैं, उनकी क्या आज्ञा है आपके लिए। वो आपको कहना चाहते हैं कि इस दौरान, इस दौरान आपको, अ, आपको अपने परिवार में आपका जो फैमिली है, आपको फैमिली टाइम ज़्यादा देने की ज़रूरत है। आपके एंसेस्टर चाहते हैं कि आपका, आपके अंदर वो जो, अ, फेमिनाइन एनर्जी छुपी हुई है। जब मैं फेमिनाइन एनर्जी की बात करती हूँ तो ऐसा नहीं कि मैं यहाँ पे महिला की बात कर रही हूँ, यहाँ पे पुरुष और महिला दोनों हो सकते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति के अंदर वो दोनों शक्ति है। जैसे हम चक्रास की बात करते हैं ना, तो थ्री मेल चक्रा होते हैं, थ्री फीमेल चक्रा होते हैं, तो हर व्यक्ति के अंदर वो दोनों एनर्जी उपस्थित होती है, मेल और फीमेल, यानी, अ, मेल फीमेल नहीं, मैस्कुलाइन और फेमिनाइन। तो आपके अंदर की वो जो ममतत्व वाली ऊर्जा है, उस ऊर्जा को यहाँ पे जागृत करने के लिए कहा जा रहा है। ऐसा कहा जा रहा है, आपके एंसेस्टर कह रहे हैं कि ये जो टाइम फ्रेम है ना, इस टाइम फ्रेम में आपको खुश रहने की ज़रूरत है। इस टाइम फ्रेम में आपके अंदर वो जो मदर वाली हीलिंग वाली एनर्जी है वो करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये वो टाइम फ्रेम है कि आप जितना लोगों से प्यार से बात करेंगे, जितना लोगों को भोजन कराएंगे, अपने हाथ से खाना बना के लोगों को खिलाते हैं, ये मदर की एनर्जी होती है, फेमिनाइन की एनर्जी होती है। पर क्या मेल कुकिंग नहीं करते? बिल्कुल करते हैं।
बहुत सारे शेफ़ हैं वो मेल ही होते हैं। तो वही कहा जा रहा है कि आप अपने हाथों से खाना बनाएं, अपने हाथों से अगर आपके घर पे मेड है तो इस दौरान आप खुद कुकिंग करें, इस दौरान आप अपने हाथों से अपने बच्चों को खाना खिलाएं, अपने घर में बड़ों को खाना खिलाएं। और अगर आप किसी को इन्वाइट करते हैं, ब्राह्मण को इन्वाइट करते हैं, तो उनको भी अपने हाथों से बना के उसके बाद खिलाएं, क्योंकि यहाँ पे ये आपके एंसेस्टर्स चाहते हैं कि इस पंद्रह दिनों में आप वो सारी एक्टिविटी करें जो एक डिवाइन फेमिनाइन की एक्टिविटी होती है। वो चाहते हैं इन पंद्रह दिनों के दौरान ये चीज़ें आप करें, आप खुश रहें और आप अपनी फैमिली में जो एक ट्रेडिशनल वे है परिवार को संतुलन में लाना, इस चीज़ को करने को कहा जा रहा है। अगर बहुत दिनों से आप अपने परिवार के साथ समय नहीं बिता पाए, उनके साथ मिलके बैठ नहीं पाए, तो आपको साथ में बैठ के टाइम स्पेंड करने को भी कहा जा रहा है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि इन पंद्रह दिनों के दौरान आपकी जो वाइब्स है वो काफ़ी अच्छी होने वाली है, तो उसका लाभ आपके परिवार को मिलना चाहिए। आप जितना दूसरों को नरिश करेंगे, जितना नर्चर करेंगे, ये एनर्जी भी आपके एंसेस्टर्स के पास जाएगी। तो आपको ये सोचना है कि इस वक्त आपके अंदर की जो फेमिनाइन एनर्जी है वो एक्टिवेट हो रही है, तो आपको उसको पूरा लाभ उठाना है। यही बात मैं यहाँ पे कह रही थी कि फैमिली टाइम आपको स्पेंड करने की ज़रूरत है, अपने पार्टनर के साथ, अपने बच्चों के साथ अच्छा समय बिताने के लिए आपके एंसेस्टर चाहते हैं। आपके एंसेस्टर चाह रहे हैं कि ये जो पंद्रह दिन है पितृपक्ष के, इसमें स्पेशली आपके लिए मैसेज है कि अगर आप कोई फैमिली ट्रिप प्लान कर सकते हैं, अगर आप कोई कुछ ऐसा जहाँ पे आप अपने परिवार के साथ, स्पेशली यहाँ पे कुछ लोगों के लिए मैसेज उनके पार्टनर के साथ टाइम स्पेंड करने का है कि अगर आप उनके साथ अच्छा समय बिता सकते हैं तो आप उस समय को बिताएं। अगर आपने कोई हॉलीडे प्लान किया, अगर आप वेकेशन पे जाना चाह रहे थे और आप नहीं जा पा रहे, तो इस दिन में आप इन दिनों में आप वेकेशन प्लान कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए ये भी मैसेज है कि आप तीर्थ यात्रा भी कर सकते हैं या कोई ऐसे ऐसे प्लेस पे विजिट कर सकते हैं अपने पार्टनर के साथ। स्पेशली यहाँ पे मुझे पार्टनर की वाइब्स आ रही है कि आप अपने पार्टनर के साथ कहीं पे आपको विजिट करने के लिए कहा जा रहा है। यहाँ पे भी जो मैसेज है वहाँ पे मुझे फैमिली वाइब्स दिख रही हैं। आपके एंसेस्टर चाहते हैं आप अपनी फैमिली में वो फेमिनाइन एनर्जी को, उनको उस एनर्जी से हील करें। और यहाँ पे भी मुझे बहुत नाइन ऑफ कप, काफ़ी रिलैक्स, इमोशनल बैलेंस, इस तरह की एनर्जी दिख रही है, ताकि आपके एंसेस्टर चाहते हैं कि आप इस एनर्जी में आए, आप अपने परिवार के साथ सुखी जीवन बिताएं। ऑल राइट, ये तो उनकी आज्ञा है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे ये भी है कि अगर आपने छुट्टी नहीं ली है काम से और आप बहुत वर्क में फंसे रहते हैं, तो यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि इस दौरान आप एक या दो दिन की छुट्टी ले सकते हैं, अपने काम से थोड़ा सा आप रिलैक्स ले सकते हैं और उस टाइम को आप अपने एंसेस्टर्स के लिए डेडिकेट कर सकते हैं, अपनी फैमिली के लिए डेडिकेट कर सकते हैं, अपने पार्टनर के लिए डेडिकेट कर सकते हैं। ये करना आपके लिए बहुत अच्छा होगा।
क्योंकि यहाँ पे मुझे हॉलीडे वाइब्स आ रही है, यहाँ पे मुझे फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने की वाइब्स आ रही है। आप कहीं पे जाके कहीं ट्रेवल कर सकते हैं, आपके लिए अगर पॉसिबल है तो आप गया जा सकते हैं, वहाँ पे कुछ पिंड दान कर सकते हैं, कुछ वैष्णव को, कुछ ब्राह्मण को भोजन खिला सकते हैं, इस तरह की चीज़ें भी आप कर सकते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपके लिए करना इस टाइम फ्रेम में बहुत अच्छा होगा। इस वक्त इस पंद्रह दिन के दौरान अगर आप इनकी आज्ञा का पालन करते हैं, that mean यहाँ पे आप अपने हाथों से कुकिंग करते हैं, अपने घर को डेकोरेट करते हैं, अपने घर में वो सारी चीज़ें करते हैं जो एक फेमिनाइन एनर्जी के अंदर क्वालिटीज़ होती है दूसरों को हील करने की, क्योंकि जो फेमिनाइन होती है वो अपने हाथ से जब भोजन बनाती है ना तो उस भोजन में भी हीलिंग क्वालिटी होती है। उस खाना को खा के, क्योंकि जो अन्न है, अन्न भी ईश्वर का स्वरूप है, उसी से हमारे अंदर प्राण पोषण होता है। तो अगर ये बहुत अच्छे, बहुत मन से भोजन बनाया जाए तो वो अन्न आपको दवाई की तरह काम करता है। आपके अंदर कोई बीमारी है उसको ठीक करता है, कोई प्रॉब्लम है उसको ठीक करता है, मानसिक शारीरिक सारी चीज़ों को ठीक करता है। आपने सुना होगा किसी के हाथ का भोजन खा के आप पूरी तरीके से स्वस्थ हो गए, तो ये बिल्कुल ये हाथ में हीलिंग क्वालिटीज़ होती हैं, तो वही हीलिंग क्वालिटीज़ आपको दी गई हैं। तो इस वक्त जब आप कुकिंग करेंगे ना तो यही सोच के कि आपके अंदर वो जो हीलिंग क्वालिटीज़ है आपके हैंड में, वो आपके पूरे परिवार में जाएगी और आपके परिवार के थ्रू आपके ब्लड लाइन में, आपके एंसेस्टर्स में जाएगी। तो ये चीज़ें आपको करने के लिए कही जा रही है, पर दो दिन के लिए कोई डिसीज़न ना लें, पैनिक हो गए कोई डिसीज़न ना लें। आपको क्या रिजल्ट्स मिलेंगे पंद्रह दिन में और पंद्रह दिन के लिए इस पितृपक्ष में आपके जो एंसेस्टर हैं आपको क्या ब्लेसिंग देने वाले हैं, वो आपको क्या ब्लेसिंग। यहाँ पे भी मुझे ट्रैवल का कार्ड दिखाई दिया है, मतलब आपके ट्रैवल करना अच्छा होगा। यहाँ पे आपके लिए कुछ ना कुछ ट्रैवल करना आ, मुझे सुनाई दे रहा है कि ट्रैवल करना आपके लिए अच्छा होगा। अगर आप ट्रैवल करने का प्लान कर रहे थे कि मुझे यहाँ पे जाना चाहिए तो आप इस दौरान जा सकते हैं। आप कहीं पे, मुझे तीर्थ स्थान ज़रूर सुनाई दे रहा है, कोई ऐसा स्थान जहाँ पे नदी है, जहाँ पे नदी है, ये भी कप्स की एनर्जी है। यहाँ पे भी पीछे आपको बैकग्राउंड में नदी दिखाई दे रही है, वाटर दिखाई दे रहा है, ये भी कप्स का कार्ड है। मतलब ऐसा प्लेस जहाँ पे जो मौसम है, वेदर है, वो थोड़ा सा आ, बहुत ठंडा भी नहीं है, बहुत गर्म भी नहीं है, एंड जहाँ पे रिवर है, जहाँ पे रिवर है, कोई फ्लोइंग बॉडी है, वाटर फ्लोइंग बॉडी है, ऐसी जगह पे आपको ट्रेवल करने के लिए कहा जा रहा है। अगर आपके लिए पॉसिबल है तो बिल्कुल इस स्थान पे ट्रेवल करें। अगर आपके आपने टिकट्स कर रखी हैं तो आप जाएं, अगर नहीं किए तो आप आज टिकट्स बुक कर सकते हैं। अगेन देखिए पेज ऑफ कप्स, आपके एंसेस्टर कह रहे हैं कि इस पंद्रह दिन में अगर आप सही से उनकी एनर्जीज़ के साथ जुड़ते हैं तो आपके लिए एक अच्छी खबर, एक गुड न्यूज़, एक बहुत ही अच्छा प्रपोजल आपको मिल सकता है। आफ्टर this, इस पंद्रह दिनों के दौरान ही या इसके बाद आपको एक बहुत ही ब्यूटीफुल प्रपोजल मिल सकता है। यहाँ पे दो तरह के प्रपोजल मुझे दिख रहे हैं। कुछ लोगों के लिए दिख रहा है कि आपकी उम्र से छोटे व्यक्ति का आपकी तरफ लव प्रपोजल आ सकता है। कोई अपनी इमोशंस को आपके साथ शेयर कर सकते हैं, अपनी फीलिंग्स को आपके साथ शेयर कर सकते हैं, जो उम्र में आपसे छोटे हैं या आपसे थोड़े छोटे दिखाई देते हैं।
भले वो उम्र में बराबर हो पर आपसे छोटे दिखाई देते हैं या उनकी सोच, उनके लुक्स आपसे छोटे लगने वाले हैं। ये आपको लव प्रपोजल दे सकते हैं, फ्रेंडशिप का प्रपोजल दे सकते हैं और कुछ लोगों के लिए ये जॉब प्रपोजल या बिजनेस इनिशिएटिव प्रपोजल भी हो सकता है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो वहाँ पे आपको कोई फ्रेंडशिप का प्रपोजल मिल सकता है, कोई ऐसा प्रपोजल जिसे जिसे सुन के आपको काफ़ी अच्छा लगेगा, काफ़ी इंजॉय करेंगे, काफ़ी रिलैक्सेशन वाली एनर्जी होगी और बहुत हैवी फील नहीं होगा, बहुत अच्छी एनर्जी है। इस तरह का प्रपोजल आपको आपके एंसेस्टर्स की ब्लेसिंग के तौर पे मिल रहा है। अगर इन पंद्रह दिनों के दौरान आपको इस तरह की वाइब्स आती है, कोई ऐसा पर्सन आपसे मिलता है या इस पंद्रह दिन के बाद जब नवरात्रि शुरू होते हैं तब ऐसा व्यक्ति कोई आपके जीवन में आता है, तो समझ लीजिए आपके एंसेस्टर की ब्लेसिंग है, उन्होंने इस व्यक्ति को भेजा है एज अ लव पार्टनर और एज अ जॉब प्रपोजल। दोनों चीज़ें यहाँ पे पॉसिबल हैं। और ट्रैवलिंग के लिए तो मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज आ रहा है कि अगर आपको फैमिली के साथ आप कहीं ट्रैवल करने का सोच रहे हैं कि ये ट्रैवल मेरा एक दिन में हो सकता है, दो दिन में हो सकता है, आपको ऐसा इंट्यूशन आ रहा था बहुत टाइम से कि मुझे यहाँ पे जाना चाहिए, तो आप वहाँ पे बिल्कुल जाएँ। और उस ट्रैवल का अगर आप किसी तीर्थ स्थान पे जाते हैं, किसी स्पिरिचुअल प्लेस पे जाते हैं, वहाँ कोई स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करते हैं, तो उसका जो फल है ना, वो सारा फल आप अपने पितरों को, आप अपने एंसेस्टर्स को भेज दें। अपने मन में ये संकल्प करें कि जो भी आप ट्रैवल कर रहे हैं, आपकी परिवार ट्रैवल कर रहा है स्पिरिचुअली या स्पिरिचुअल प्रैक्टिस कर रहा है, उसका जो फल है वो हम अपने एंसेस्टर्स को देते हैं, तो इससे उन्हें बहुत प्रसन्नता होगी, बहुत खुश होंगे वो, और उनकी जो खुशी की वाइब्रेशन है वो लौट के आएगी आपके पास और वो थाउजेंड टाइम मल्टीप्लाई होके आती है। वो आपको और क्या, वो आपको जैसे मुझे सुनाई दे रहा है कि किसी चीज़ में आप जस्टिस का वेट कर रहे हैं कि बहुत अन्याय हो गया, अब मैं अन्याय सहते सहते थक चुका हूँ, तो वो आपसे जैसे कह रहे हैं कि डोंट वरी बेटा, तुम्हें जस्टिस मिलेगा एंड uh, आपके फेवर में चीज़ें होंगी। जैसे आपके लिए मुझे जस्टिस वर्ड सुनाई दे रहा है, जैसे लग रहा है कि हाँ जस्टिस होगा। और कुछ लोगों के लिए ये जस्टिस यूनियन का भी है, कुछ लोगों के लिए ये जस्टिस पेंटिकल्स का, मनी का है, कुछ लोगों के लिए ये जस्टिस फैमिली मेकिंग का है। तो यहाँ पे मुझे अलग अलग जस्टिस सुनाई दे रहे हैं कि आपको जस्टिस मिलना है, आप किसी चीज़ में जस्टिस का वेट कर रहे हैं और ऐसा नहीं है वेट कर रहे हैं, आपने उसके ऊपर बहुत काम किया है, आपने बहुत मेहनत की है, बहुत इंतज़ार किया है। मुझे कुछ ऐसे लोगों की एनर्जी यहाँ पे दिख रही है जिन्होंने किसी चीज़ के लिए ना जी जान लगा दी है, पूरा ईश्वर को समर्पित हुए, हर तरीके के एफर्ट डाल दिए हर चीज़ में, पर बार बार उनके काम में जैसे कोई बाधा आ जाती थी, बार बार कोई वॉल खड़ी हो जाती थी, वो हर बार वॉल को तोड़कर वहाँ तक पहुँचते थे और फिर ऐसा लगता था कि उनके साथ न्याय नहीं हो रहा। कई बार आपके मन में प्रश्न उठ सकता है कि कब तक, कब तक मैं सहूँ, कब तक ये सब चीज़ें मेरे साथ होने वाली हैं। तो उस चीज़ का भी मुझे यहाँ पे वर्ड सुनाई दे रहा है कि जस्टिस मिलेगा, डोंट वरी, जस्टिस मिलेगा, हैव पेशेंस, जस्टिस मिलेगा, ये तो तय है, निश्चित है, तुम्हारे भाग्य में है जस्टिस मिलना, तो जस्टिस तो मिलेगा। इस वक्त वो और आपसे क्या कहना चाहते हैं, मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा मंगल की एनर्जी बहुत दिखाई दे रही है, तो आप मंगल के बॉर्न हो सकते हैं, ट्यूसडे बॉर्न हो सकते हैं, मंगल आपके चार्ट में डोमिनेटिंग हो सकता है। Queen of pentacles and the temperance, मैंने आपसे क्या कहा, जस्टिस मिलेगा। जस्टिस किस बारे में? जस्टिस आपको धन समृद्धि में, जस्टिस जैसे किसी ने बहुत काम किया, पर जैसे कोई व्यक्ति बहुत खूबसूरत है पर उसने अपनी खूबसूरती को तराशा नहीं, उसके पास समय ही नहीं था कि वो कब अपनी खूबसूरती की ओर देखे, क्योंकि उसके ऊपर इतनी जिम्मेदारियां आ गई, इतनी चीज़ें आ गई कि वो अपनी ओर देख नहीं पाया। मुझे ऐसे लोग की यहाँ पे वाइब्स दिख रही है जो कम उम्र से जिम्मेदारियाँ उठा लेते हैं। ऐसे लोग यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं जो बहुत खूबसूरत हैं, बहुत सिंपल, इनकी सादगी, इनकी खूबसूरती है, पर उन्होंने फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी, सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी, हर चीज़ अपने कंधों पे ले ली। तो यूनिवर्स, आपके स्पिरिट गाइड, आपके एंसेस्टर कहना चाहते हैं कि आपको जस्टिस मिलेगा, आपको वो ओहदा भी मिलेगा जिसके आप हकदार हैं और आपकी ब्यूटी को तराशा जाएगा। आपने कभी इसे तराशा नहीं क्योंकि आपको ज़रूरत नहीं लगी, आप इतने बिजी हो गए ना कि कभी आपने खुद पे ध्यान नहीं दिया, पर जस्टिस मिलेगा कि आपकी ब्यूटी को तराशा जाएगा और लोग कहेंगे कि देखिए क्या होता है ना कि कई बार जो हीरा होता है उसके ऊपर भी अगर डस्ट जम जाए तो उसकी चमक दिखाई नहीं देती, सोने पे भी उस पर मैल जम जाए, उसका ऑक्सीडेशन हो जाए तो उसकी चमक नहीं दिखाई देती, सिल्वर पे भी ऑक्सीडेशन हो जाए तो उसकी चमक नहीं दिखाई देती, पर जब उसे पॉलिश करके निखार के और फिर उसे अच्छे से आप आ, किसी को अच्छे से उसको जो पहने श्रृंगारित करे तो वो कितना खूबसूरत लगता है। तो ऐसा लग रहा है कि आपका, आपके ऊपर भी एक आवरण लग गया था तो उसको हटाया जाएगा और आपके लिए जस्टिस है कि लोग आपकी खूबसूरती को देखेंगे, not your outer beauty also your inner beauty. आपकी आउटर और इनर ब्यूटी दोनों इन्हांस होगी, ये आपके लिए जस्टिस है आपके एंसेस्टर्स का कि आपकी खूबसूरती दुनिया देखेगी। आप एक ऐसे व्यक्ति है ना कि जहाँ कदम रख दे वहाँ धन और समृद्धि आती है, आपके चरण जहाँ पड़ते हैं वहाँ लक्ष्मी का आशीर्वाद रहता है और ये चीज़ मल्टीप्लाई होने वाली है। टेम्परेंस का कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही ब्यूटीफुल है। ये कार्ड यहाँ पे दर्शाता है विश फुलफिलमेंट। ये कार्ड यहाँ पे दर्शाता है कि आपके एंसेस्टर आपको ढेर सारी हीलिंग भेज रहे हैं। अगर आपने उनके लिए कोई हीलिंग भेजी है ना तो वो हीलिंग मल्टीप्लाई होके आपके पास आने वाली है। क्योंकि यहाँ पे देखिए ये कार्ड दिखाता है एक ऐसा व्यक्ति जो अवेकन सोल है, एक ऐसा व्यक्ति जिसका क्राउन चक्रा, जिसका क्राउन चक्रा एक्टिवेट है और वो ब्लेसिंग को रिसीव कर पा रहा है, और एक ऐसा व्यक्ति जो मटेरियल वर्ल्ड में रहते हुए भी ना स्पिरिचुअली बहुत हाई है, उसने स्पिरिचुअल और मटेरियल वर्ल्ड में एक इतना अच्छा तालमेल और बैलेंस बना रखा है। इसके वाइट ड्रेस इसकी प्योरिटी को दर्शाते हैं। तो यहाँ पे आपके एंसेस्टर कहना चाहते हैं कि आप पहले से अधिक हील होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा हील होने वाले हैं और आप बहुत ज़्यादा ब्लेसिंग को रिसीव करने वाले हैं। तभी आप यहाँ पे queen of pentacles, queen of pentacle एक ऐसी वुमेन जो जॉब करती हो या ना करती हो, फाइनेंशियली कोई वर्क करती हो ना करती हो, पर इसके पास पावर होता है, इसके पास मनी होता है। जैसे कोई महिला है वो घर संभालती हैं, वो जॉब नहीं करती, पर उनके हस्बैंड का या घर की जो सारी संपत्ति है उसकी देख रेख वही करती हैं। वो इनडायरेक्ट वे में, इनडायरेक्ट वे में वही बॉस होती है। तो यहाँ पे मुझे ऐसी महिला दिख रही है, या तो आप खुद अर्न करती हैं तो आपकी जो अर्निंग है वो बढ़ने वाली है और लोग आपको इस चीज़ के लिए अप्रिशिएट करेंगे क्योंकि आप अब बाहर से भी बहुत खूबसूरत लगने वाली हैं, अंदर से तो आप खूबसूरत हैं ही, आपकी जो खूबसूरती है, आपका जो ओहदा है ये निखर के आएगा, ये आपके एंसेस्टर्स की ब्लेसिंग है। और अगर आप वर्क नहीं करती है ना तो भी आपको मनी मैनेजमेंट के लिए चुना जाएगा। एक ऐसी महिला जिसके पास शक्ति है, जिसके पास बैलेंस है, जिसके पास धन की बागडोर है और इसके साथ साथ वो बहुत ब्यूटीफुल है, इसके साथ साथ वो बहुत ग्राउंडेड है। और यहाँ पे भी वही एनर्जी मुझे दिख रही है टेम्परेंस की, जो बहुत ही सुंदर है, बहुत खूबसूरत है, जो एंजल्स के साथ कनेक्ट करता है। यहाँ पे तो मुझे एक्चुअली आप में से कई लोग अर्थ एंजल दिख रहे हैं। एक ऐसा व्यक्ति जो मानव शरीर में है पर अर्थ एंजल, हमारे कोई पंख नहीं है लेकिन पंख ना होते हुए भी वो अर्थ एंजल है। कैसे? वो दूसरों की हीलिंग के लिए काम कर रहा है, जो इसको हर्ट कर रहा है ना, जो इसके ऊपर पत्थर भेज रहा है, पत्थर फेंक रहा है, प्रॉब्लम्स फेंक रहा है, ये सोच रहा है कि यार इसकी मानसिकता कितनी वीक है, ये मेरे ऊपर पत्थर फेंक रहा है, मतलब ये अपना नुकसान कर रहा है, इसके हाथों में चोट लग सकती है। तो ये एक ऐसा व्यक्ति है ना, तो जो इसके ऊपर पत्थर फेंक रहा है उसके लिए भी ये हीलिंग कर रहा है कि भाई इसकी इसकी हीलिंग हो जाए और ये जो व्यक्ति है ये भी ईश्वर से जुड़ जाए। कुछ इस तरह की एनर्जी ये कौन करता है? ये अर्थ एंजल्स ही कर सकते हैं। एक नॉर्मल व्यक्ति क्या करता है, अगर किसी ने पत्थर फेंका तो हम दो पत्थर आपकी तरफ फेंकेंगे, पर आप मुझे ऐसे इंसान बनते हुए दिख रहे हो और आपके एंसेस्टर्स की ब्लेसिंग आप पर है कि आप दूसरों को भी हील कर रहे हैं, आपकी वाइब्रेशन दूसरों को हील कर रही है, आपका ऑरा दूसरों के लिए हील कर रहा है और आपके एंसेस्टर कह रहे हैं कि ये हीलिंग आपकी लाइफ में आ रही है। तो यहाँ पे बहुत प्योरिटी, बहुत अच्छे मैसेज मुझे रिसीव हो रहे हैं। फाइनल मैसेज मैं देखना चाहूँगी कि इन पंद्रह दिनों के दौरान आपको क्या करना चाहिए और एक कार्ड क्या नहीं करना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। प्लीज़ एंजल्स, प्लीज़ एंसेस्टर्स, क्या करना चाहिए इस वक्त आपको, क्या करना चाहिए इस वक्त आपको? थोड़ा सा यहाँ पे आपके एंसेस्टर्स कहना चाहते हैं कि आपको थोड़ा सा अलोन, अकेले टाइम बिताना चाहिए। नंबर नाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। मंगलवार का दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो आप मंगलवार को, आज भी ट्यूसडे है या आज भी ट्यूसडे है, सो ट्यूसडे के दिन आपको कोई एक्टिविटी करने को कहा जा रहा है। ट्यूसडे के दिन आप मंदिर जा सकते हैं, ट्यूसडे के दिन आप कुछ कर सकते हैं। यहाँ पे ट्यूसडे के दिन आपको कुछ ना कुछ करने को कहा जा रहा है। यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि अगर आपके पास थोड़ा सा भी धन है, थोड़ी सी भी आपकी कैपेबिलिटी है, तो उससे आपको चैरिटी करने को कहा जा रहा है और अपनी जो इंडिपेंडेंस है इसको एंजॉय करने को कहा जा रहा है। आपके एंसेस्टर चाहते हैं कि आप किसी और पे आश्रित ना रहे किसी भी तरीके से, ना तो फाइनेंशियली ना emotionally. You are complete person. आपके एंसेस्टर आपसे कहना चाहते हैं कि आप कंप्लीट पर्सन हैं, आप इमोशनली दूसरों को हील कर सकते हैं, आपको किसी और के इमोशंस की ज़रूरत नहीं है, ये बात आपको स्वीकारना होगा। दूसरी बात, आप फाइनेंशियली भी इतने अबंडेंट होंगे कि आपको किसी और की ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे ये लेडी बहुत रिच है, यहाँ पे इसके अंदर हीलिंग क्वालिटी है as well as financially independent है। तो यहाँ पे आप जो भी हैं, आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हैं, तो आपको किसी और पे निर्भर रहने की ज़रूरत नहीं है। ये आपको करने की भी ज़रूरत है कि ट्यूसडे को आपको कुछ करने की ज़रूरत है और अगर आपसे हो सकता है तो आप चैरिटी करें।
जितना भी हो सकता है इस दौरान आप चैरिटी करें। कोई भी ज़रूरतमंद मिलता है तो उसको उसको आप डोनेट कर सकते हैं। नंबर नाइन आपके लिए मुझे बहुत इंपॉर्टेंट दिख रहा है, टू इंपॉर्टेंट दिख रहा है, थर्टीन आपके लिए इंपॉर्टेंट दिख रहा है एंड फोर्टीन आपके लिए इंपॉर्टेंट दिख रहा है एंड इलेवन आपके लिए आल्सो टू इम्पॉर्टेंट है। क्या आपको नहीं करना है, व्हाट यू डोंट डू, क्या आपको नहीं करना है। आपको किसी को जज नहीं करना है, आपको इस दौरान किसी को तौलना नहीं है, इंसाफ के तराजू में तौलना नहीं है। ये तराजू क्या है, ये बैलेंस की बात करता है, ये तोलने की बात करता है। कई बार क्या होता है, हम किसी के बाहरी आवरण को देखकर, उसको बाहर देखकर हम जज कर लेते हैं कि ये व्यक्ति ना ऐसा है। कई बार क्या होता है, कोई पर्सन है वो सामने से कोई स्पिरिचुअल प्रैक्टिस आपको करते हुए नहीं दिख रहा, लेकिन वो अंदर से बहुत स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करता है और किसी को शो नहीं करता है, बहुत नॉर्मल बन के रहता है। और हम सोच सकते हैं कि यार हम तो इतनी स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करते हैं, हम स्पिरिचुअल है और ये स्पिरिचुअल नहीं है। तो अगर हम इस तरीके से किसी को जज करते हैं ना, तो हम अपना लॉस कर लेते हैं, अपने एंसेस्टर्स का लॉस कर लेते हैं। तो वो यही कह रहे हैं कि अगर आपके सामने कोई व्यक्ति आता है ना, तो उसको आप जज मत करिए। या किसी ने रॉन्ग वे में आपको पनिश करने की कोशिश की, जैसे मैंने यहाँ पे कहा कि अर्थ एंजल क्या करते हैं, जो उनको पनिश करता है ना, उसको भी वो हील करते हैं। तो यहाँ पे ये मैसेज भी मुझे रिसीव हो रहा है कि आपके एंसेस्टर चाहते हैं कि किसी ने आपके साथ गलत किया, किसी ने आपको कोई कर्ज दिया, कोई प्रॉब्लम थी, तो भी आप इस वक्त उसे जज ना करें। उसकी मानसिक स्थिति क्या थी आप नहीं जानते। दूसरा क्या है, वो कर्मा भी हो सकता है, लॉ ऑफ कर्मा भी हो सकता है, हमारे पास्ट लाइफ का कर्मा भी हो सकता है। तो आप जल्दी से किसी को जज ना करें या कोई फैसला ना लें। जैसे आपने फर्स्ट टाइम किसी को देखा और आप सोचे कि ये व्यक्ति ऐसा है, ऐसी मानसिकता बना ली, या किसी को आप कर्ज, आप किसी को कर्ज ना दें, यानी आप किसी को बद्दुआ ना दें, किसी को श्राप ना दें, किसी को जज ना करें, किसी के लिए ये न्याय ना करें। जो न्याय की प्रक्रिया है वो ईश्वर के हाथ में है, तो आप किसी के लिए न्याय ना लें कि इस व्यक्ति ने ऐसा किया, इसको ऐसा परिणाम मिलना चाहिए। तो ये शब्द आप इन पंद्रह दिनों के दौरान बिल्कुल भी यूज़ ना करें। समटाइम क्या होता है कि आपने किसी को कर्ज नहीं दिया, पर फिर भी आप बोलते हैं कि इसने बैड किया है तो इसके साथ बैड ही होगा, ये लॉ ऑफ कर्मा है। तो आप ऐसा भी ना बोलें, आप ऐसा ना बोले। जब जैसे कोई आपसे बोले कि इसने आपके साथ गलत किया तो इसके साथ बुरा होगा, तो आप बोले नहीं नहीं नहीं, आप ऐसा ना बोले, बिल्कुल भी ना बोले। इन पंद्रह दिनों के दौरान आप बिल्कुल ना करें, क्योंकि आपको अपनी इंडिपेंडेंस, अपने जोन में रहने को कहा जा रहा है। आप किसी और के लिए इस तरह की कोई भी एक्टिविटी ना करें, ना बोले, ना किसी के लिए भी कोई भी जजमेंट ना दे। जो जस्टिस है वो ईश्वर को करने दे। आप जस्टिस की जो तराजू है वो अपने हाथ में ना ले, आप बस सरेंडर मोड में रहें। तो ये आपके लिए जो मैसेज है आपके एंसेस्टर्स की तरफ से है, आपके लिए आपके साथ कितना रेजोनेट करते हैं कमेंट में लिखकर बताएं। यहाँ पे मैं आपसे बोल रही थी कि किसी के लिए जजमेंट ना दें, और बॉटम ऑफ डेक में आप देख सकते हैं जजमेंट। एंजल्स आपके ये एंसेस्टर ही हैं, ये आपको कह रहे हैं तुम्हें भी तो मौका दिया है, तुम्हें भी तो हमने मौका दिया है फिर से वापस आने का। तो वो जो व्यक्ति है वो भी तो ईश्वर की संतान है, उसको भी मौका मिलेगा। तो बस आपको जजमेंट नहीं करना है, किसी को जज नहीं करना है, बस वेट करना है। और अगर आप पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके अपना पर्सनल सेशन बुक कर सकते हैं। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।